हाय एवरीवन, मैं neelkanwar आ गई हूँ फिर आपके लिए एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर। ये कुकिंग की वीडियो है। इसमें मैं आपको घर पर ही tasty और इजी रेसिपी से चाउमीन बनाना मैं आपको सिखाने जाऊँगी। देखिए, चाउमीन हमारी बनने के बाद इस तरीके से दिखेगी। तो इसके लिए पहले हम तैयारी करेंगे। तो उसके लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए, देखिए मैंने यहाँ पे तीन शिमला मिर्च काट ली है, दो बड़े प्याज लंबे लंबे स्लाइस में कटिंग करा है। फिर ये हमने अजीनोमोटो लिया है, ये इतना नहीं डालेंगे, दो चुटकी जो हाथ में आएँगी उतना ही यूज़ करेंगे, ठीक है। और फिर हमने यहाँ पे अनियन कट करा है, फिर पत्ता गोभी जो होती है कैबेज, इसको लंबा लंबा कट किया है। यहाँ पे ग्रीन चिल्ली मैं यहाँ पे लूँगी जो मार्केट में आसानी से मिल जाती है, ये आप ऊपर से ऐड करके खा सकते हो अपना चटपटा स्वाद बनाने के लिए। और सोया सॉस और विनेगर, और मैं लूँगी यहाँ पे रेड चिल्ली सॉस। इस तरीके से इन सारे सामग्री को हम एक जगह कर लेंगे और तैयारी करके फिर हम चाउमीन बनाने स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई में खुला बर्तन लेंगे, बड़ा बर्तन हो खुला बर्तन हो, उसमें हम पानी गर्म करेंगे। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है, कढ़ाई में मैंने पानी गर्म कर लिया है। जब उबाल आने लगे, ये थोड़ा बॉईल होने लगे, तो जब तक इसको गर्म करें, और जब बॉईल हो जाए उसके बाद में इसको चाउमीन को जो है, जो मार्केट में मिलती है, उसको बिल्कुल खुले खोल खोल के हाथ से इसमें गिराते हुए इसको पानी में डिप कर देंगे। और अच्छी तरह से जब ये पानी में डिप हो जाएगी तो गैस को हम बंद कर देंगे। इसको बस गर्म पानी में ही पाँच से सात मिनट तक इसको छोड़ देंगे। फिर ये हमारी चाउमीन अच्छे से बॉईल हो जाएगी। इसको उगलते हुए, ज़्यादा बॉईल करते हुए पानी में नहीं डालना है और गैस को ऑन नहीं रखना है, नहीं तो ये टूट जाती है, बिखर जाती है। तो हम सिर्फ गर्म पानी करेंगे, गैस बंद करेंगे और चाउमीन उसमें डाल के उसको अच्छे से डिबो के दो से सात मिनट तक इसको रख लेंगे। फिर इसको अच्छे से खुले ही बर्तन में इसका पानी निकाल कर इसको बाहर निकालेंगे। तो इसको सात मिनट छोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, चलनी में, बड़ी चलनी में इसको पानी इसका निकाल कर हम इसको ठंडा कर लेंगे। तो इस तरीके से हम घर पर ही tasty chowmein बना सकते हैं और ये बनाना बहुत ही आसान है। इससे क्या साफ़ सुथरी और अच्छी चाउमीन बन जाती है। देखिए ये हमारी चलनी में मैंने इसको ठंडा कर लिया है। अब ये ठंडा होगी दो मिनट तक, तब तक हम कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तो इनको इस तरीके से खोल खुला जैसे हल्का हल्का उठा उठा कर देखेंगे ताकि चिपके ना, हल्की सी हवा लग जाए। तो फिर हम जब तक ये ठंडा हो रही है तब तक हम कढ़ाई में तेल गरम कर लेते हैं और हमारी सब्जियां कटी हुई है ही। कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। देखिए दो बड़े चम्मच, जिस तरीके से आपको जितने लोगों के लिए बनाना है, मैं यहाँ पे तीन से चार लोगों के लिए चाउमीन बना रही हूँ एक बार में। और बनकर हमारी तैयार हो जाएगी। बस सेकंड स्टेप ये इसका कढ़ाई के अंदर ये रेडी हो जाएगी। तो तेल गरम करने के बाद मैं इसमें प्याज, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी एक एक करके डालने के बाद इनको अच्छे से दो से चार मिनट तक मैं हल्का फ्राई कर लूँगी, अच्छे से पका लूँगी। ज़्यादा नहीं पकाना इनको थोड़ा थोड़ा पकाना है। तो दो से चार मिनट तक इसको हिलाते हुए तेल में इनको पका लेना है। हिलाते रहेंगे इसको धीरे धीरे हिलाते हुए इनको पकने देंगे। तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं हम अपने घर पे चाउमीन में सब्जियाँ ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मार्केट से आप लाते हो तो इतनी सब्जियाँ भी नहीं होती है, तो आप अपनी मनपसंद सब्जियाँ इसमें डाल सकते हो। और फिर इससे क्या है, वो काफ़ी पौष्टिक होती है और साफ़ सुथरी भी होती है और टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता। सेम वो ही टेस्ट की ये चाउमीन बनने वाली है हमारी। तो इस तरीके से इसको तीन से चार मिनट पकाने के बाद देखिए हमारी ये इस तरीके की हो जाएगी। ये हमारी चाउमीन बनने के लिए जो मसाले हैं, ये प्याज और वगैरह ये हमारे पक चुके हैं। अब मैं इसमें है ना चाउमीन ऐड करूँगी। चाउमीन को फिर उसी तरीके से हाथ से उठाते हुए हल्के हल्के फैलाते हुए इनको, ताकि चिपके ना। देखिए हमारी चाउमीन चिपक रही नहीं है, बिल्कुल अच्छी बॉईल हुई है। तो इनको फैलाते हुए कढ़ाई में धीरे धीरे करके इसमें हम कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे इसको। और फिर इसको नीचे से ऊपर की तरफ चम्मच की सहायता से जो मैंने ये ले रखा है उससे इसको हिलाएँगे, ठीक है। तो देखिए ये हमारी चाउमीन इसमें कढ़ाई में मैंने डाल दी है। अब अब इसमें हम धीरे धीरे क्या करेंगे, जो हमने मसाले थे वो इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हिलाते जाएँगे इसको नीचे से ऊपर की तरफ, ठीक है। धीरे धीरे इसको सब मसाले जो सारी जो ये सब्जियां थी हमारी इस चाउमीन में हमारे मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद फिर इसमें हम धीरे धीरे एक एक चीज़ ऐड करने लगेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे सोया सॉस ऐड करूँगी। तो इनको अच्छे से हिलाने के बाद, मिक्स करने के बाद यहाँ पे जो बोतल है उसका एक ढक्कन पूरा लेकर इसमें चारों तरफ फैलाते हुए इसको डाल देंगे। फिर हम इसको इसी चम्मच की सहायता से नीचे से ऊपर की तरफ करते हुए इनको मिक्स करते जाएंगे चाउमीन को।
जब आप ये चाउमीन घर पर ही बनाकर ट्राई करोगे और किसी को बनाकर खिलाओगे तो वो आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। बहुत ही tasty और यमी बनती है। अब हम इसमें सेकंड ऐड करेंगे रेड चिल्ली सॉस। ये मैं तीन से चार ढक्कन अपने टेस्ट के अनुसार आप इसको बढ़ा भी सकते हो। इस सॉस से क्या आता है, ये चिपकती नहीं है और थोड़ी सी और ही स्पाइसी और कलरफुल चाउमीन हमारी बनती है। तो रेड चिल्ली सॉस को मिक्स करेंगे, जिस तरीके से मैं पलटे से कर रही हूँ, नीचे से ऊपर की तरफ़ इसको पलटते जाएँगे और फिर धीरे धीरे ये मिक्स हो जाएगी। फिर हम इसमें अजीनोमोटो डालेंगे और हल्का सा नमक भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ठीक है, ये देखो मैंने दो चुटकी अजीनोमोटो डालेंगे, ज़्यादा अजीनोमोटो नहीं लेंगे। उसको डालने के बाद इसको फिर अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। धीरे धीरे ये सब इसमें चाउमीन में अच्छे से मिक्स होने के बाद ही हमारी चाउमीन तैयार हो जाएगी। आप इसमें एक ढक्कन विनेगर डालेंगे। अब हम इसको अच्छे से इसको बीच बीच में से कट कर रही हूँ ताकि काफ़ी बड़ी बड़ी कट करते हुए बीच बीच में से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी चाउमीन बनकर तैयार है और गर्मा गर्म सर्व करें। ये रेसिपी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी, एक बार ज़रूर ट्राई करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।